Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, girl sweater, baby sweater, blanket, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो आएगी। फ्रंट साइड से हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से first base row border complete होने के बाद फ्रंट साइड से फर्स्ट बेस रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये देखिए, अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट वाला फंदा ऐसे उल्टा आ जाएगा। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए ये फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, इनमें रॉन्ग साइड से पैटर्न आएगा। तो देखिए इन दो फंदों को हम ऐसे बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा ऐसे पीछे ले जाएंगे, फिर इन दो फंदों को ऐसे वापस लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, फिर धागा आगे, फिर इन फंदों को राइट नीडल में उतारेंगे, फिर धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और इन दो फंदों को हम ऐसे ही बिना बुने राइट नीडल में उतार देंगे, फिर धागा पीछे करेंगे इस तरीके से। और नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए इन दो फंदों को हम बिना बुने उतारेंगे। ये देखिए इनमें हमें दो बार धागे को इन दो फंदों में रोल करना है। तो देखिए एक हो गया, फिर एक बार और करेंगे इस तरीके से।
ये देखिए इन दो फंदों में हमने दो बार धागे को लपेट लेना है और बिना बुने ही इन दो फंदों को राइट नीडल में उतारना है। फिर धागा पीछे करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे सीधे आ जाएंगे। ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो है, धागा अपनी साइड। ये देखिए फ्रंट साइड से जो दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं इनमें रॉन्ग साइड से पैटर्न आएगा। इन दो फंदों में हमने दो बार धागे को लपेटना है, तो इनको हम बिना बुने उतारेंगे राइट नीडल में। फिर धागा पीछे ले जाएंगे, फिर इन दो फंदों को ऐसे वापस लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर इन दो फंदों को राइट नीडल में उतारेंगे, फिर धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में ले जाएंगे और धागा अपनी साइड करेंगे। इस तरीके से हमने इन दो फंदों में दो बार धागे को लपेटना है। ये देखिए फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, फिर दो फंदों में हम दो बार धागे को लपेटेंगे इस तरीके से, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो। सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, दो फंदों में से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमने फंदों को ट्विस्ट करना है, तो सेकंड नंबर का फंदा आगे आएगा, आगे का फंदा पीछे। तो इस तरीके से हम इन फंदों को देखिए सेकंड नंबर का फंदा उठाएंगे आगे की साइड से राइट नीडल में, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, बैक साइड की तरफ से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। अब देखिए जिस फंदे को आगे ले गए उसको हम सीधा बुनेंगे, जिस फंदे को हम पीछे लाए उसको हम उल्टा बुनेंगे इस तरीके से। देखिए अब नेक्स्ट फंदे भी ट्विस्ट होंगे, आगे का फंदा पीछे, पीछे का फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से सेकंड वाला फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और फ्रंट साइड की तरफ से लेफ्ट नीडल में इस फंदे को उठा लेंगे। अब देखिए जिस फंदे को हम आगे लाए उसको हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, जिस फंदे को हम पीछे ले गए इसको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारे फंदे ट्विस्ट हो गए। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, सेकंड नंबर वाला फंदा आगे, सेकंड नंबर वाला फंदा हमने आगे लाना है, पहले बुनना है और आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे और इसको उल्टा बुनेंगे। अब देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, फर्स्ट नंबर का फंदा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए सेकंड नंबर वाले फंदे को हम पहले बुनेंगे और उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा पीछे ले गए इसको हम सीधा बुनेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे। सेकंड नंबर वाले फंदे को हम पहले बुनेंगे और इसको आगे ले जाएंगे इस तरीके से। फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, सेकंड नंबर वाला फंदा आगे, फर्स्ट नंबर वाला फंदा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जो सेकंड नंबर वाला फंदा हम आगे लाए इसको हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, जिस फंदे को हम पीछे ले गए इसको सीधा बुनेंगे इस तरीके से। देखिए अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे और सीधा बुनेंगे, फर्स्ट नंबर का फंदा स्लिप करेंगे, इसको पीछे ले जाएंगे और उल्टा बुनेंगे। अब नेक्स्ट फंदा भी उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पैटर्न की थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए दो फंदे जो उल्टे दिखाई दे रहे हैं इनमें हमारा पैटर्न शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए इन दो फंदों को हम बिना बुने उतारेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से दो फंदे सीधे हैं, रॉन्ग साइड से उल्टे हैं। अब इनमें दो बार हमें धागे को लपेट लेना है, एक हो गया, फिर एक बार और लपेटेंगे इस तरीके से। अब इन फंदों को हमने बिना बुने ही राइट नीडल में उतार देना है। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदों में हमने धागे को दो बार लपेटना है, एक, ये दो। अब इनको बिना बुने ही राइट नीडल में उतार लेंगे। फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, इन दो फंदों में पैटर्न आएगा तो इनको हम बिना बुने उतारेंगे और इनमें हम दो बार धागे को लपेट लेंगे, एक हो गया और ये दो। फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे और नेक्स्ट हम दो फंदों में पैटर्न डालेंगे। ये रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो है।
लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फोर्थ रो। फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए आगे का फंदा पीछे, पीछे का फंदा आगे। तो इस तरीके से देखिए बैक साइड की तरफ से हमने सेकंड नंबर वाले फंदे को आगे लाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और इसको लेफ्ट निडल में पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जिस फंदे को हम आगे लाए इसको हम उल्टा बुनेंगे इस तरीके से, फिर धागा पीछे, नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, ये नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट फंदा में पैटर्न आएगा, सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जिस फंदे को हम पीछे ले गए इसको हम उल्टा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा, आगे का फंदा पीछे, पीछे का फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से सेकंड नंबर वाला फंदा आगे और फ्रंट अपनी साइड से आगे वाला फंदा पीछे ले जाएंगे इस तरीके से देखिए, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए सेकंड नंबर वाला फंदा आगे लाएंगे और आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए जिस फंदे को हम पीछे ले गए इसको उल्टा बुनना है। अब नेक्स्ट देखिए सेकंड नंबर वाला फंदा आगे आएगा, आगे का फंदा पीछे। इस तरीके से हमने इन फंदों को ट्विस्ट करना है। अब देखिए जिस फंदे को हम आगे लाए इसको उल्टा बुनेंगे और जिस फंदे को हम पीछे ले गए इसको सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट देखिए सेकंड नंबर का फंदा आगे लाएंगे आगे की साइड से और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। अब देखिए जिस फंदे को पीछे ले गए इसको उल्टा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट सेकंड नंबर का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे लाएंगे, आगे का फंदा पीछे ले जाएंगे। तो जिस फंदे को आगे लाए इसको उल्टा बुनेंगे और देखिए जिस फंदे को पीछे ले गए इसको सीधा बुनेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है और देखिए ये जो नेक्स्ट फंदे हैं इनमें हमारा पैटर्न आएगा। तो इन दो फंदों को हम बिना बुने उतारेंगे और इनमें धागे को दो बार रोल करेंगे इस तरीके से। एक हो गया, धागा अपनी साइड, ये दो बार धागे को रोल कर दिया।
अब इन फंदों को हम बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट होना स्टार्ट हो गया। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, ये दो फंदे सीधे आ जाएंगे। धागा अपनी साइड, ये देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं इनमें हमारा रॉन्ग साइड से पैटर्न बनेगा। इस तरीके से हमने इन दो फंदों में दो बार धागा लपेट लेना है, एक, ये देखिए दो, इस तरीके से धागा पीछे। नेक्स्ट देखिए दो फंदे सीधे आ जाएंगे। इस तरीके से हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे। ये रॉन्ग साइड से हमारी फिफ्थ रो है, फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.